नमस्कार, वलकाम टू मैं चैनल आशा करती हूं आफ सीले गुरी में आके दिदी के घर में पहली मैं सुबह उठके नहा कर पूजा कर लेती हूं पिन नास्ता कर लेती हूं सुबह सुबह मैं चाय बिस्किट और मूरी खाती हूं फिर सारे ना तस बज़े के करीब मैं चावल खाती हूं आज मौसी कुछ जादा नहीं बनाया क्योंकि आज बड़ी पाटी है दिदी के ससुराल में संजदा के बरभाई जो है उनके मौसी अज बनाई है बदगोवी मच किसली और अलुपपित की सबजी ये शम को हम चले गए जीजाजी के दूसरे घर में काफी बड़ा घर है जयांट फैमिली है जब सब लोग किकटे होते हैं तो बहुत मज़ा आता है ये है जीजाजी का बड़े भाई जिनका जनम दिन है आज और जीजाजी का बेहन और बह खुमेhis है ृ сум ज़ा जीजाजी के भै ay जिजाजी सब एककटे मिल्के बातचीत कर रहे हैं सब लोग इतना प्यार करने वाले से बात्चित कर रहते हैं यह आ चुका है केक अभी दादा केक कटेंगे हैं हर साल और भी लोग आते हैं लेकिन इस बार सब अपने काम में विजी है तो इसलिए कुछ-कुछ लोग आने पहे हैं मैं ज्यादा तर फंक्शन अटेंड करते हूं तो लग के लिए इस साल भी मैं आ चुके हूं बहुत इंजे किया है बहुत मज़ा है मेरा भाई भी रहता है इस वर नहीं है बैंगलोर है तो काफी मिस किया हम लोग ने इसको दादा काफी मस्ती करते हैं सब को हसाते हैं इतना अच्छा लगता है बहुत ही अच्छा इंसान है मानु भी बहुत मस्ती कर र के काटने की तयारी यह है जीजा जी कि ममी बहुत ही अच्छा इंजान है बहुत यह है जीजा जी फोटो किसने में वीजी है अब हम खाना खाने बैठ गए बहुत कुछ बनाया थे मीट मचली डाल पाच किसम के फ्राइज पापर चाटनी मिठाया बहुत कुछ सब कुछ बहुत ही टेस्टी था यह सब मासि हुआ और भावी ने बनाया खाना खाना के बाद हम सब फिर से गप्पे शप्पे में लग गए आज का दिन ते बहुत ही खास गया वह आज के लिए इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में तक तक के लिए बाए झाली था भावी भावी ने गलिए बावी था खास एक है घुएर पास था प्तां तक कुछ दो आज दोग ने अज़ पास अगलें लिए खास जई तक का धिन आज वर के बावीड़ पास जब